तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे दोस्तों Dunki drop four finally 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 आ चुका है। तो देखो भाई, ट्रेलर तो सबने देख ही लिया है एंड यहाँ पे दोस्तों काफ़ी अच्छा ट्रेलर लगा है लोगों को, सभी ने तारीफ़ की है। जाके देखो भाई, एक एक बंदे ने जो रिव्यू दिया है बहुत अच्छा दिया है। रिएक्शन काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, रिएक्शन पे मतलब एक्शन पे <laughs> रिएक्शन काफ़ी अच्छा आ रहा है, बेहतरीन है। एक एक चीज़ ट्रेलर में आप लोगों को देखने को मिली है, रोमांस भी है, एक्शन भी है, कॉमेडी भी है, बाकी राजकुमार हिरानी का हैरान करने वाला डायरेक्शन भी है। एंड दोस्तों shahrukh khan का यहाँ जादुई अवतार भी आपको देखने को मिलेगा, किस तरीके से उनके जो एक आ, कहते हैं ना कि बॉडी जो एक इन्होंने दिखाई है किस तरीके की, यहाँ पे थोड़ा सा क्लीन शेव, फिर थोड़ा सा और बियर्ड लुक आ गया, थोड़ा सा और बड़ा हो गया, मतलब एक तरीके से दिखाया है कि किस तरीके से वो छोटा था तो जब कैसा था, जब वो बड़ा हुआ तो किस तरीके का हुआ, फिर वो जवान हुआ तो भाई बियर्ड वगैरह ये, फिर वो ओल्ड लुक दिखाया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं मानता हूँ कि भाई राजकुमार हिरानी ने पूरा का पूरा यहाँ पे shahrukh khan की जो मूवी के अंदर स्टोरी होने वाली है पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, पूरा एक्सप्लेन करेंगे स्टार्टिंग से लेके एंड तक। और ये उसमें माहिर है क्योंकि भाई आपने देखी है संजू, ये किस तरीके से संजू में रणबीर कपूर का यहाँ पे स्टार्टिंग से लेके एंड तक क्या यहाँ पे दोस्तों लुक दिया एंड मेकअप दिया, वो भाई तारीफ के काबिल है। इसमें भी राजकुमार हिरानी को भाई मान गए, मतलब एक एक सीन पे ना इतनी मेहनत होती है। उनका साफ कहना है यहाँ पे कि भाई देखो, अगर कोई सीन है, अगर कोई सीन चल रहा है, अगर वो एक कॉमेडी सीन है और अगर उस कॉमेडी सीन को देख के कॉमेडी आ ही नहीं रही है तो उसका क्या मतलब है मूवी में होने का। यार ये बात सच है, जब उस सीन को हम लोग देख रहे हैं और उस सीन में कॉमेडी है ही नहीं तो उसका क्या मतलब है मूवी के अंदर होने का। उसे हटाओ और दोबारा से उस सीन को शूट करो, ये राजकुमार हिरानी का कहना है। जब वो इतने स्ट्रिक्ट हैं अपनी मूवी को लेके और अपने सीन्स को लेके, तो सोचो जो मूवी में सीन है वो किस लेवल के होंगे, कितनी बार वो पास हुए होंगे, कितनी बार उनको लिखा गया होगा, ये सोचो भाई। एडिटिंग कितनी ज़बरदस्त लेवल पे की गई होगी उस स्टोरी के हिसाब से, आप देखो ज़रा। तो ये दोस्तों राजकुमार हिरानी जब भी कोई मूवी बनाते हैं तो भाई पब्लिक को बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करते। पब्लिक दिल खोल के जाएगी, मूवी देखेगी, स्वागत करेगी, पूरी फैमिली के साथ जाओ मूवी को देखने के लिए। भाई प्रॉपर यहाँ पे आपको दोस्तों मज़ा आने वाला है, क्योंकि मूवी का कॉन्सेप्ट इस तरीके से है भाई। लास्ट में जो सीन आएंगे ना वो तो आपको एकदम से रुला देंगे। और जो राजकुमार हिरानी की मूवीज़ में जो एक होते हैं सीन, किस किस तरीके के होते हैं, आपने देखा होगा मुन्ना भाई एमबीबीएस में वो जो कैरम वाला सीन था, फिर लगे रहो मुन्ना भाई में वो जो जिम्मी शेरगिल का कॉलिंग वाला सीन था, पीके में वो तपस्वी वाला सीन था लास्ट में, और भी संजू में और वो जो रेडियो के पास जो रणबीर कपूर वाले सीन थे, पीके में क्या सीन थे यार। वो जो सीन होते हैं ना लास्ट में, वो ऐसे होते हैं कि उसकी कोई तोड़ ही नहीं है, उसका कोई तोड़ ही नहीं है। वो कुछ ऐसे सीन होते हैं कि पूरी मूवी का वो एक ऐसा हार्ट होता है पूरी मूवी का कि भाई फाड़ देता है, मतलब बॉक्स ऑफिस कलेक्शन मूवी का हार्ट ऑफ सीन भाई Dunki का बेहतरीन होने वाला है। एंड भाई यहाँ पे shahrukh khan का जो अलग जलवा राजकुमार हिरानी के साथ में जुड़ा है, जो ये कॉम्बो हुआ है वो यहाँ पे एक अलग ही लुक लेके निकलेगा। एंड यहाँ पे पब्लिक दोबारा से ये मूवी देखने के बाद में दोबारा से पब्लिक बोलेगी कि भाई हमें एक और मूवी देखनी है, इन दोनों के साथ में एक और मूवी देखनी है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वही कहना चाह रहा हूँ कि shahrukh khan अगर किस डायरेक्टर के साथ काम करते हैं, यानी कि अच्छे डायरेक्टर के साथ काम करते हैं, तो दोबारा भी करना चाहते हैं और आगे भी करना चाहते हैं, क्योंकि उनको जब पता है कि भाई ये डायरेक्टर अच्छा है और मैं तो चलो मेरी तो फैन फॉलोइंग तगड़ी है, तो यहाँ पर अगर कॉम्बो बैठेगा तो क्या बॉक्स ऑफिस कलेक्शन जाएगा, जबकि डायरेक्टर भी ऐसा है कि आज तक कोई सी मूवी फ्लॉप नहीं हुई है। एंड अभी shahrukh khan का भी देखो क्या स्टारडम चल रहा है, इस साल दो मूवी आई, दोनों हज़ार हज़ार करोड़ चली गई एंड तीसरी अब ये आ रही है। लास्ट में दोस्तों जाते जाते मैं आपको यहाँ पे व्यूज़, लाइक एंड comment बताना चाहूँगा। भाई लाइक 9 घंटे में आए हैं 8,45,000, यानी कि दोस्तों 1 मिलियन लाइक यहाँ पे कंप्लीट होने वाले हैं, थोड़ी देर में आप देख भी पाएंगे। 31,944 इसके comment आए एंड जो इसके व्यूज़ आए हैं वो आए हैं तीन करोड़ पैंतीस लाख तीन हज़ार आठ सौ साठ व्यूज़ इसके दोस्तों आए हैं, यानी कि 9 घंटे में 3 करोड़ से भी ऊपर इसके व्यूज़ आ चुके हैं। एंड दोस्तों ये मूवी बेहतरीन तरीके से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करेगी। ओवरसीज़ में इसकी एडवांस बुकिंग 7 तारीख को स्टार्ट हो ही रही है, आप खुद देख लेना कि ओवरसीज़ का किंग एक्चुअली में कौन है। और 15 तारीख को इसका दोस्तों यहाँ पे इंडिया में एडवांस बुकिंग स्टार्ट होने वाला है। फिर तो भाई क्या ही होना है वो मुझे आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है। भाई अगर आप shahrukh khan के फैंस हैं और आप shahrukh khan से प्यार करते हैं तो नीचे एक comment मुझे ज़रूर करना कि आपको ट्रेलर कैसा लगा, नीचे ज़रूर करना। तो मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में। And and thanks for watching.